खबर श्रावस्ती जनपद के सिरसिया इलाके से है, जहां पर भीषण अग्निकांड का मामला सामने आया। इस अग्निकांड में पंद्रह घर जलकर राख हुए। आप सभी का Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाना ना भूलें, जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के सिरसिया थाना क्षेत्र के कैथौली गांव से है, जहां पर अज्ञात कारणों से आग लग गई। देखते ही देखते पंद्रह घरों को अपने आगोश में ले लिया और सभी घर धू धू कर जलने लगे। बताया जा रहा है कि अज्ञात कारणों से आग लगी। इस दौरान तेज हवा भी चल रही थी, तभी पंकज मिश्रा पुत्र बड़कऊ के घर से अज्ञात तरीके से आग की लपटें निकलने लगी। घर के लोग भागकर घर से बाहर पहुंचे और शोर मचाना शुरू किए। देखते ही देखते पूरे गांव में अफरा तफरी मच गई और लोग पानी लेकर आग बुझाने दौड़ पड़े, लेकिन तब तक खिलावन राम, अचल मनीराम, मनोहर पेशकार, शोभा मिश्रा, राधे पासवान, विद्याराम, नीलम घनश्याम, पारस राम, रामनिवास, रंजन कुमार तथा विजय कुमार समेत पंद्रह घरों को आग ने अपनी आगोश में ले लिया। चारों ओर चीख पुकार मच गई। लोग आग बुझाने में जुटे रहे, लेकिन आग लगातार बढ़ती ही जा रही थी। लोगों ने इस घटना की जानकारी पुलिस के साथ साथ फायर विभाग को दी। कुछ देर बाद ही सिरसिया पुलिस व दमकल कर्मी मौके पर पहुंच गए और ग्रामीणों के साथ मिलकर कड़ी मशक्कत करते हुए आग पर काबू पाया। वहीं आग बुझाने के दौरान अंशु मिश्रा व राम अचल चप, आग की चपेट में आकर झुलस गए, जिन्हें सिरसिया सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया।
क्या नाम है आपका?
रामअचल।
कौन सा गांव है ये?
कैथौली।
ये जो आग लगी है इसमें कितने घर जले हैं?
में जले हैं साहब कम से कम पंद्रह घर।
पंद्रह घर। नुकसान ज़्यादा हुआ है?
नुकसान ज़्यादा हुआ साहब।
कित लगभग कितने का नुकसान होगा सब का मिलाकर?
निकाल नहीं मिला।
अच्छा, तो कितने का नुकसान हुआ होगा सबका मिला करके?
हाँ।
कितने का? कितना?
चार पाँच लाख के हुआ साहब।
अच्छा, दमकल विभाग की गाड़ी आई है, आग बुझ रहा है। जल गया या कुछ बचा?
नहीं जल गया साहब, सब जल गया, बचा का।
हम्म।
साहब आदमी लिए जल गया।
बताया जा रहा है इस अग्निकांड में लाखों रुपयों का नुकसान हुआ है। राजस्व विभाग की टीम मौके पर पहुंची है और क्षति के आकलन में जुटी हुई है। श्रावस्ती जनपद के सिरसिया इलाके के कैथौली गांव से ये बड़ी व अहम खबर, जहां पर अज्ञात कारणों से लगी आग ने अपनी आगोश में पंद्रह घरों को ले लिया और देखते ही देखते पंद्रह घर जलकर राख हो गए। पुलिस व दमकल विभाग तथा ग्रामीणों ने कड़ी मशक्कत कर आग पर तो काबू पा लिया, लेकिन इस दौरान लाखों रुपए के नुकसान का अंदेशा जताया जा रहा है। श्रावस्ती जनपद के सिरसिया इलाके का यह पूरा मामला है, जहां पर आग ने जमकर कहर ढाया। आपको बता दें, जिस प्रकार से गर्मी बढ़ती जा रही उसी प्रकार आग की घटनाएं भी लगातार अब सामने आने लगी हैं। लगातार अग्निकांड की घटनाएं सामने आ रही हैं। ऐसा ही मामला सिरसिया थाना क्षेत्र के कैथौली गांव से सामने आया, जहां पर भीषण अग्निकांड में पंद्रह घर जलकर राख हुए। दमकल कर्मी आदि लोगों ने काबू पाया।
क्या नाम है और कहाँ के रहने वाले हैं? क्या घटना हुई आपके यहाँ गांव में आग लगी है, क्या मामला है?
मेरा नाम योगेंद्र यादव है। मेरा गांव बगल का ही है बालू, अ, हमारे ग्राम सभा में ही आता है। अ, करीब दो पैंतीस चालीस के बीच की घटना है कि एक घर में अज्ञात कारणों से, जिसका पता नहीं लग पा रहा है, परिवार अ, अभी सहमा हुआ है, कुछ जानकारी नहीं मिल पा रही किस कारणों से लगा, लेकिन करीब दो पैंतीस चालीस के बीच में आग लगी, जिसकी सूचना हम लोगों को मिली। हम लोग दौड़ते आए, अ, जिसमें अ, पंकज मिश्रा का, शोभाराम का, राम खिलावन जी का, मनीराम का, राधे का, ननकू का लगभग दसों लाख रुपए की नुकसान हुई है। अ, जनहान पशुहान नहीं हुई है, बाकी इनका सब जल करके राख हुआ है, कुछ नहीं खाने पीने के लिए बचा है। लोग बिल्कुल बेसहारा हैं एकदम।
जनहान में एक जानकारी आई है कि एक बच्ची को हल्की झुलसी हुई है जिसे सीएचसी सिरसिया ले जाया गया है।
अ, बच्ची को लपेट में आ गई थी, जिससे वो बेहोश हो गई थी। उसको तुरंत एम्बुलेंस के मा-, 108 के माध्यम से सीएचसी सिरसिया पहुंचाया गया, जहां उसका इलाज चल रहा है। एक राम अचल है, उनको भी लपटें आई हैं, लेकिन यहीं पर उनका जो है पाउडर वाउडर लगा करके, अ, वो अपने घर बुझाने में अभी बिजी हैं, लेकिन उनको भी अभी थोड़ी देर बाद जैसे ही समय मिलता है उनको भी सीएचसी ले जा करके दिखाएंगे।
कौन से गांव में ये घटना हुई है? बालू गांव के किस में?
ये, अ, अ, ग्राम सभा पटखौली का मजरा कैथौली है, विभूतिनाथ के समीप आता है।
अच्छा, धन्यवाद।